हेलो दोस्तों, आज के एपिसोड में हम बीज अंकुरण और पौधे के विकास पर चुंबकत्व के प्रभाव की जांच करेंगे। इस प्रयोग के आश्चर्यजनक परिणाम वीडियो के अंत में दिखाए जाएंगे। कोई भी माली या किसान अधिक पैदावार वाले तेज, बेहतर और बड़े पौधों की इच्छा रखता है। इस प्रयोग से प्राप्त जानकारी का उपयोग बागवानों को बागवानी और खेती में बड़ी सफलता प्राप्त करने में मदद करने के लिए किया जा सकता है। हमारे पिछले एपिसोड में हमने बीज अंकुरण और पौधे के विकास पर बिजली के प्रभाव की जांच की। आप इस एपिसोड के अंत में एक एंड स्क्रीन लिंक से उस एपिसोड को देख सकते हैं। इस प्रयोग में हम बीज अंकुरण और पौधे के विकास पर चुंबकत्व के प्रभाव की जांच करेंगे और दिन चार, दिन छह, दिन आठ और इसी तरह के परिणामों का मूल्यांकन करेंगे। यहाँ तक कि यह प्रयोग बच्चों के लिए एक बहुत अच्छा स्कूल प्रोजेक्ट हो सकता है। अब आइए परिकल्पना से शुरू करें जो बताता है कि बीज तेजी से अंकुरित होते हैं और पौधे मिट्टी में चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में तेजी से और मजबूत होते हैं। अब सामग्री और तरीके। हमें तीन प्लास्टिक कंटेनर, मजबूत मैग्नेट, सभी तीन कंटेनरों के लिए समान पॉटिंग मिश्रण, समान बीज, एक शासक या एक मापने वाले टेप की आवश्यकता होती है। फिर अध्ययन में स्थिरांक पॉटिंग मिश्रण, पौधे को प्राप्त होने वाला पानी, स्थान या पौधे को प्राप्त प्रकाश और बीज है। अब प्रक्रिया। तीन कंटेनरों को ए, बी और सी के रूप में लेबल करें और पॉट सी प्रयोग के लिए नियंत्रण होगा। तीन कंटेनरों को समान पॉटिंग मिश्रण से भरें। फिर पॉट ए में केंद्र में एक स्थायी चुंबक रखें जिसमें चुंबकीय क्षेत्र संकरा और मजबूत हो। फिर पॉट बी में कंटेनर के चारों ओर कई बार मैग्नेट डालें, अधिमानतः पौधे के सामने एक ही ध्रुवीयता के साथ, ताकि समान चुंबकीय क्षेत्र बनाया जा सके। आप खाद सुई का उपयोग करके मैग्नेट की ध्रुवीयता निर्धारित कर सकते हैं। यदि आपके पास एक है तो सभी तीन कंटेनरों में तीन समान बीज लगाएं। पॉट ए को सबसे मजबूत चुंबकीय क्षेत्र प्राप्त होगा। फिर सभी तीन कंटेनरों को समान मात्रा में पानी से पानी दें और सभी तीन कंटेनरों को एक ही स्थान पर रखें, जैसे कि खिड़की की सिल पर। अब परिणामों को देखते हैं। चौथे दिन आप स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि कंटेनर ए में बीज, जिसे उच्चतम चुंबकीय क्षेत्र प्राप्त हुआ है, अंकुरित हो गया है और बर्तन बी और सी में अंकुरित होने के कोई संकेत नहीं है। फिर पांचवें दिन आप देख सकते हैं कि पॉट बी में बीज एक कमजोर चुंबकीय क्षेत्र के साथ अंकुरित हो गया है। पॉट सी में अभी तक कोई परिणाम नहीं। पॉट ए में आगे वृद्धि हुई है और अच्छी छोटी शूटिंग शुरू हो गई है। फिर छठे दिन अंकुरण शुरू हो गया है, यहां तक कि नियंत्रण बर्तन में भी, जिसे कोई चुंबकीय क्षेत्र नहीं मिला। फिर पॉट ए और बी अधिक वृद्धि दिखाते हैं। फिर आठवें दिन ये परिकल्पना साबित हो रही है।
गमले अ में पौधा सबसे लंबा होता है। इसके बाद पॉट बी आता है और फिर अंत में पॉट सी आता है। यही नियंत्रण है। तो निष्कर्ष ये है, प्रयोग के परिणाम स्पष्ट रूप से साबित करते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र में एक मजबूत विघटन है। बीज अंकुरण और पौधे के विकास की दर। आप देख सकते हैं कि बर्तन ए और बी में जड़ें मजबूत और बहुत व्यापक हैं। अब सवाल यह है कि मैग्नेट पौधे के विकास को कैसे प्रभावित करते हैं। कृपया अपनी प्रतिक्रिया और विचारों के साथ नीचे टिप्पणी करें। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ साझा करें और यदि आप इस चैनल के लिए नए हैं तो सब्सक्राइब करें। हैप्पी बागवानी।